नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। सोचो कुछ हो कुछ जाता है। आजकल अपनी crypto market में यही सब कुछ चल रहा है और इसीलिए देखिए कुछ ऐसे इन्फ्लुएंसर हैं जिनको ये बोलने का मौका मिल गया है कि साहब crypto market ख़त्म है, जीरो है, बबल था, फूट गया, सब रोड पे आ गए। यही सब आप देख रहे होंगे आजकल अपने इंडिया में जो है कुछ इन्फ्लुएंसर हैं जो आजकल ऐसे कमेंट्स दे रहे हैं, पेपर्स में भी काफ़ी ऐसे आर्टिकल भी आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं वो कहते हैं ना कि बोलने का मौका किसने दिया cryptocurrency में? कुछ खराब लोगों ने, कुछ खराब वो कहते हैं जो ये सब सर्विस प्रोवाइड करा रहे थे उन्होंने। अब रिसेंटली क्या हुआ, अब हुआ इथेरियम का मामला। इथेरियम सब कुछ ठीक, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन क्या है कि ftx से जुड़ा हुआ है। मैंने आपको पहले भी एक बार अपडेट किया था कि इथेरियम में जो सॉरी ftx में एक हैकर ने बहुत सा माल, माल हैक कर रखा है, लेकिन वो कोई हैकर दूसरा नहीं है, मुझे तो सैम बैंकमैन फ्राइडे ही लग रहा है, जो ftx का सीईओ था, क्योंकि उसने बहामास में जाके ये सारे कांड किए हैं। भाई सारी जगह क्लोज था सब कुछ, लेकिन बहामास में आपका जो है ऑल वहां सब कुछ विड्रॉ हो रहा था। तो क्या था, कहीं ना कहीं ये सब मिली भगत थी। हैक जो हुआ माल वो भी सब वहीं से विड्रॉ किया गया। अब वही कहा जा रहा है कि भाई ftx का जो हैकर था उसके पास जो इथेरियम जो ऑलरेडी है, जो उसने हैक किया हुआ है, उसको वो सेल आउट कर रहा है। देखिए सब बिल्कुल सही बात है। जब से ये न्यूज आई है तभी से देखिए market में आपका एक डाउनफॉल है। मैंने तो आज ये सोचा था आज के आपके लिए कोई ना कोई एक रिव्यू लेके आता हूं, लेकिन रिव्यू तो छोड़िए, जब ये देखा कि न्यूज स्प्रेड हो रही है और पैनिक भी आ रहा है market में, कहीं ना कहीं उसका असर दिखाई भी दे रहा है। बीटीसी देखिए थोड़ा सा नीचे आ गया, इथेरियम का प्राइस भी ऑलरेडी जो है लगभग पाँच से छः परसेंट नीचे आ गया। क्यों? क्योंकि ये जो न्यूज है। अब इसमें जो है उसने हैकर ने क्या किया है, लगभग पचास हजार इथेरियम एक आ, उस पर एड्रेस पर भेजे। अब वहां अब इसने भेजे क्यों? देखिए इसको भी कहीं ना कहीं ये डर है कि शायद मेरा जो इथेरियम का जो एड्रेस है कहीं उसको ब्लॉक ना कर दिया जाए। देखिए इथेरियम में ये चीज़ पॉसिबल है, हो सकती है। तो इस वजह से उसको ये चीज़ डर डर की वजह से उसने क्या करा है कि उसको जो है बीटीसी में कन्वर्ट करने का उसने सोच लिया। तो यहां पर जो आप देख रहे होंगे बीटीसी में उतना ज़्यादा इंपैक्ट नहीं आया, इसलिए नहीं आया क्योंकि बीटीसी में सेल आउट नहीं हो रहा है, इथेरियम में क्योंकि बेचा जा रहा है। तो इस वजह से जो है उसने क्या किया, कन्वर्ट किया अपना बीटीसी में। तो बीटीसी का प्राइस लगभग एज यूजुअल थोड़ा बहुत ही नीचे आया, ज़्यादा नहीं आया, लेकिन इथेरियम का प्राइस कुछ ज़्यादा आ गया। अब यहां पर देखिए मैंने कहा ना पचास हज़ार इथेरियम उसने ट्रांसफर किए और वहां लगभग वो पच्चीस से तीस हज़ार के आसपास इथेरियम एक तरह से सेल आउट कर चुका है और वो लगभग आपका बनता है लगभग 30 मिलियन यूएसडी के बराबर उसकी कीमत बैठती है। तो ये देख लीजिए, ये हाल है साहब, हम सोचते कुछ हैं, हो कुछ जाता है। अब इसका इंपैक्ट देखिए, अब एक दो दिन और चलेगा। अब चूंकि देखिए आज वीकेंड खत्म हो रहा है भाई, कल से मार्केट ओपन होगा तो इसका इंपैक्ट भी नजर आएगा। क्यों? वीकेंड में ही ये ड्रामा होगा एक और नया। तो आजकल वो कहते हैं पल पल कुछ भी हो सकता है। हम अभी कुछ सोच रहे हैं और अगले ही पल न मालूम कौन सी नेगेटिव न्यूज आ जाए जिसका पता नहीं क्या इंपैक्ट जाएगा। पॉजिटिव होगी तो एक अच्छा इंपैक्ट जाएगा, नेगेटिव होगी तो उसका अलग इंपैक्ट जाएगा। तो वही चीज़ है। अभी तक देखिए इथेरियम का मामला थोड़ा सा ये शांत था हैकर वाला, लेकिन आज उसने ये चीज़ें करनी शुरू कर दी तो मार्केट में उसका इंपैक्ट भी नजर आ रहा है। तो उसका इंपैक्ट देखिए बीटीसी अभी 16,540 की रेंज में चल रहा है। इथेरियम जो है देखिए जो 1225 डॉलर में जो चल रहा था सुबह तक, वो अब ग्यारह सौ अड़सठ, ग्यारह सौ साठ, ग्यारह सौ पैंसठ डॉलर के आसपास आ गया है। मार्केट कैप भी घटकर देखिए 142 बिलियन पे आ गई है डॉलर में, जबकि ये 200 बिलियन डॉलर के आसपास हुआ करती थी। तो क्या है, कहीं ना कहीं ये जो नेगेटिव इंपैक्ट है सारे उसी का असर है। बीटीसी भी अपना देखिए मार्केट कैप जो है लगभग आप ये मान लीजिए 400 बिलियन डॉलर के आसपास हुआ करती थी, जो अब घट के बहुत नीचे आ गई, जो लगभग जो है 317 बिलियन पे आ गई है। ठीक है, तो ये कुछ नेगेटिव असर जिसे कहते हैं मार्केट में, जो हम नहीं चाहते वो चीज़ें जब आ जाती हैं तो फिर उसका असर यही नजर आता है। अब मैं आपको देखिए कल से फ्लोकी का अपडेट दे रहा हूं, मॉर्निंग में भी दिया, आज दिन में भी दिया। अच्छा खासा ये एक जीरो किल करने ही वाला था, यानी कि zero point zero five time zero nine nine five की सीरीज तक पहुंच गया था। अगर ये इथेरियम वाली न्यूज ना आती तो आज फ्लोकी एक जीरो किल कर जाता। अब फिलहाल चल रहा है zero point five time zero eight nine nine की सीरीज में चल रहा है। तो क्या है कि नेगेटिव इंपैक्ट अच्छा खासा फ्लो, फ्लोकी जो है अभी अप ट्रेंड में चल रहा था और ये अपना 22 तारीख तक तो देखिए रहेगा। अब क्या है थोड़ा ऊपर नीचे ऊपर नीचे ये चीज़ें चलती हैं, लेकिन एक अच्छा खासा एक इसमें ट्रेंड अच्छा चल पड़ा था, लेकिन इस न्यूज़ ने आज सब फिर से कबाड़ा कर दिया। इसका असर सोलाना पे भी नजर आया, क्योंकि सोलाना तो भाई FTX के साथ वैसे ही फंसा हुआ है। वो तो कहते हैं सोलाना की अपनी तो कोई गलती है नहीं, वो तो केवल FTX की गलती का खामियाजा भुगत रहा है। तो अब सोलाना का प्राइस भी अभी जो है करीब 12.65 डॉलर का चल रहा है। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम के ये रेट हैं। तो कहते हैं सोलाना तो बेमतलब में मारा जा रहा है FTX के चक्कर में, लेकिन देखिए सोलाना में जिसकी होल्डिंग है वो अपनी इस होल्डिंग्स को कायम में कायम रखिए, क्योंकि सोलाना में ऐसा कोई अपना फंड नहीं है, ये केवल FTX का फंड है जिसमें ये लपेटा जा रहा है।
अब देखिए जो इथेरियम का मामला है, ये अब कितना बढ़ता है या इसका मार्केट पर और कितना इंपैक्ट आता है, ये अब एक दो दिन में और क्लियर हो जाएगा। भाई डिपेंड करता है इस हैकर के ऊपर, जो ये हैकर है सारी कहानी अब इसके ऊपर है। अगर इसने माल को देखिए रोक के रखा तो नो प्रॉब्लम, फिर तो मार्केट अपना देखिए अभी थोड़ा सा साइड में हो गया था तो वैसे ही रहेगा। लेकिन अगर इसने सेल करना जारी रखा, अब जैसे ये बीटीसी में कन्वर्ट कर रहा है, अगर बीटीसी इसने सेल करना शुरू किया तो देखिए कहीं ना कहीं मार्केट पे इंपैक्ट तो आएगा, चाहे वो इथेरियम बेचे और चाहे बीटीसी बेचे, दोनों में से कोई भी अगर वो बेचेगा तो मार्केट पर नेगेटिव इंपैक्ट ही आपको दिखाई देगा, पॉजिटिव में कुछ भी नज़र नहीं आएगा। तो ये कुछ अभी भी कुछ दिन ये सब चीज़ें चलने वाली हैं। तो वो कहते हैं इन चीज़ों को आपको कहीं ना कहीं देख के रखना पड़ेगा। तो मैंने ऊपर लिखा भी था कि FTX hacker, वो FTX का ही हैकर है और वो कोई और नहीं है, उसका खुद के सब बने बनाए जाल हैं जो अपना वो धीरे धीरे पत्ते खोल रहा है। उसको पहले से पता था ये सब डूबने वाला है, इसलिए पहले से ही बहामास में उसने सारी सेटिंग कर दी थी। अब वहीं से ये चीज़ें सब हो रही हैं। तो देखते हैं सब मार्केट पे क्या इंपैक्ट आता है। लेकिन आपको तो मैं सिर्फ यही सलाह देना चाहूँगा कि देखिए जो भी मार्केट में चल रहा है, हर एक चीज़ के लिए देखिए वीडियो नहीं बन पाएगा, आपसे भी मैं बहुत रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। दूसरा ये कि आप अपडेट रहिए, हमेशा कहीं ना कहीं सोशल मीडिया से टच में रहिए, जैसे भी आप रह सकते हैं। देखिए सोशल मीडिया पर ही आपको सारी न्यूज़ करंट की मिलेंगी, क्योंकि वीडियो तो देखिए जब सारी न्यूज़ इकट्ठी हो जाए तब एक बनता है, लेकिन आपको अगर टच में रहना है तो ट्विटर अकाउंट ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, और भी बहुत से प्लेटफॉर्म है उनको ज्वाइन कर लीजिए, जिससे क्या है कि आपको तुरंत की तुरंत खबर मिल जाएगा आखिर मार्केट में चल क्या रहा है। आजकल अपडेट रहना बहुत ज़रूरी है और ये भी पता नहीं चलता कि कौन सा कॉइन कब किस टाइम पंप कर जाएगा। जैसे आज मैंने आपको एक वीडियो शाम को ही दिया है, उस पर अर्न विद रोहितास चैनल पर, ये मेरा ही चैनल है, उस पर देखिए आज पाँच छः कॉइन मैंने दिए हैं जो आप देख रहे हैं कितना कितना पंप कर गए, जबकि लोगों के पास, मेरे पास तो उसमें से एक भी होल्डिंग नहीं है, मैंने उसमें से एक भी कॉइन नहीं ले रखा है, लेकिन वो देखिए पंप तीन हज़ार से ज़्यादा परसेंट पंप कर गए। तो जिसने वो वीडियो नहीं देखा, आप अर्न विद रोहितास पे जाइए, वहाँ देखिए मैंने पाँच छः कॉइन बताए जो सौ से लेके और करीब पाँच हज़ार परसेंट तक पंप कर गए। तो ये चीज़ें क्या है कि आपको कहीं ना कहीं सोशल मीडिया के टच में रहना पड़ेगा, तभी ये चीज़ें आपको पता चलेंगी, कंफर्म होंगी। और कहीं बाई चांस भाई आप लोगों की किसी की होल्डिंग है तो भाई मौका बहुत अच्छा है, अगर आप प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट जरूर बुक करना। आज की डेट में मार्केट बहुत ही वोलाटाइल है, हर सेकंड सिचुएशन चेंज हो जाती है, कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि अगले ही पल क्या होने वाला है। तो इसलिए आप ही का टच में रहना बहुत जरूरी है। तो ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ। नमस्कार।